समस्ते मित्रों मैं गिर्ण सिंग दसाद इशा के इस नए एपिसोड में आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं ज्यादा समय ना लेता हुए मैं पापांकुशा एकादशी के लिए संच्छेप में एक वीडियो परसुत करने के एक चुकू जो निम्नब्रक श्यादार है भाब आंगुशा एकादशी के वर्द एकादशी में सबसे प्रमुकमाना गया है इस एकादशी में हम आपने किये गए समस्तरबापों का दुरोद करते हैं प्रहँवान प्रभु विष्णु की अराधना करते हैं भगवान पदनणाव की रूप में उनकी आ आट अक्टूबर 14 बच के 50 मिनिट से 9 टूबर 17 बच के 18 मिनिट तक है इस इस एकादशी का पारण आप 10 अक्टूबर को सुबह 6,25 से 8,45 तक कर सकते हैं अगर इस समय नहीं किया जा सकता है तो दुभेर होने तक आप इस एकादशी का पारण सीकर तीशीकर कर लीजेगा दु नक्ता भोजी हो सकते हैं नक्ता भोजी का मतलब शाम से पहले आपको एक बार मात्र भोजन करना इस भोजन में आप साबु दाना, घाडा, शकरकंदी, आलू या मुणफली का प्रियोक कर सकते हैं जो भक्त माता का शार्दी नवरातरी को आयोजित कर रहे थे और वो उसका को कंटिन्यू करके विशे दश्मी के अगले दिन भी आप इस वृत को योज कर सेथे क्योंकि आप उस दिन वृत रहेंगे ही और अगले दिन एक दिन और वृत कर लेते हैं तो कोई खास अंतर आपको नहीं पड़ेगा और आपके पुन्हों का बर्दन ही होगा कोई नुकसा को परम इसे खादशी में जीवों का परम लक्ष जो है भगत प्राक्ति हम अत्यंत शीगर पुर्वक कर सकते हैं सारी एक्छाओं और से अगर आप मुक्त हो जाते हैं और शुद्धमन से भगवान की आप सेवा करते हैं इस दिन तो आपको शीगरी भगवान की करपा मई भ वक्त वत्सल प्रभू आपको ये वक्ति का अशिरुवात सदा सदा के लिए आपके उसमें जीवन में पका परकट कर देते हैं इस संचे मैं किये गए एक पावांकुशी एकादशी के वीडियो के लिए मैं आप लोगों को आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद करता हू मैं उसके लिए चमा प्रारती हूँ और इश्वर से और इस वक्त चल रही सारदीन अबरहत्री मैं आप सभी भक्तों के पुन्यों के वर्धन के लिए मैं मावकवती की रात बंदना करता हूँ और उनका प्रयोग करता हूँ प्रॉन जय मत आदी नमस्ते